हेलो फ्रेंड सोनी स्टोरी पर आपका हारदिक स्वागत है शुरू करते हैं आज के कहाने बेटा अपने पिता के पास कया और बड़ा परिशान होकर बोला मैं अब मेरी पत्नी के साथ एक पल भी नहीं बिटा सकता वो मुझे आखों में चुबती है कभी कभी मुझे लगता है कि मैं उसकी जान ही ले लूँ लेकिन मैं जानता हूँ ऐसा करके मैं और ज़्यादा मुसिवत मोल ले लूँगा पिता जी मैं आपके पास आया हूँ अब आप ही मुझे कोई रास्ता बताईए पिता ने एक गहरी सास भरी और बोले देख बेटा, मैं तुम्हें तुम्हारी पत्नी से छुटकारा दिला सकता हूँ मेरे पास एक धीमा जहर है जो व्यक्ति को धीरे-धीरे खतम करता है मैं तुम्हें वो देने के लिए तयार हूँ बस तुम्हें मेरी एक शर्त माननी होगी दरसल ये शर्त भी तुम्हारे भले के लिए ही है तुम्हें आज से ही अपने पत्नी से अच्छे से अच्छा वैवार करना होगा उससे प्यार से बात करने होगी उसका एक बच्चे की तरह खयाल रखना होगा उसकी बातें, उसकी शिकायतें सुनने होगी और ये सब इसलिए ताकि जब वो मरे तो किसी को तुम पर शक न हो थोड़ी देर तक वहाँ एक शांती छाई रही फिर पिता ने कहा कि अगर ये सारी बाते तुम्हें ठीक लगे तो उस दिब्बे में वो सफेद पाउडर है उसे रोज थोड़ा थोड़ा अपने पत्नी के खाने में डालते रहना बेटे ने वो डिब्बी उठाई और वहाँ से चला गया तीस दिनों बाद बेटा फिर से जब पिता के पास वापस लोटा तो उसकी आँखों में आंसु थे उसके चहरे पर गलानी की भावना थी वह अपनी पिता के पैरों में गिर पड़ा और बोला पिता जी अब मैं अपनी पत्नी को नहीं मारना चाता मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ आप उस चहर का असर खतम हो जाए ऐसा कुछ कीजिए पिता ने अपने बेटे को उठाया और बोला डरो मत उस दिब्बी में सिर्फ चावल का आटा था असली जहर तो तुम्हारे मन में था और मैंने जो तुम्हें शर्ट बताई थी वो उस जहर का तोड़ था दोस्तों जब आप अपने मन में द्वेश, इर्षा, गुस्सा और शक जैसे जहर को बना देते हो तो वह आपको अपनों से दूर कर देते हैं उनसे निपटने का यही तरीका है कि अपनों की बातें सुने अपनों का खयाल रखें, दयाभाव रखें, माफ करना सीखें और ज़्यादा अपिक्षा ना रखें दोस्तों इसी तहरे की और वीडियो सुनने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक भी कीजिएगा धन्यवाद